आप पहले किसान हैं जो कह रहे हैं कि 29 कुंटल से थोड़ा उपर 30 किलो 30 किलो और आपने कंड़ा भी कर रहे हैं पैदावार हुए यह नहीं सड़ी कदीप पैदावार किल तिन से कतर के लगाएंगे दो किल नाइव रैटे को यह और लगाएं अच्छा और लगाएं यह मेरा बहुत ही खास मित्र है और यह गुंथला गडू में है कुर्क्षेत्रा पे होगा के पास साथ में है संजीव और साथ में भाईया है सुशील यह बटेडी गाउं से आए हैं यह भी आसपास ही रहते हैं वहां पर तो जब चर्चा हो रही थी गेहों की किस्मों पर तो DBW 371 के जो इन्होंने आंकड़े पिछले साल पर आपके हैं वो काफी अच्छे थे पैदावारी में तो मैंने कहा मैं क्यों नहीं इनके साथ वीडियो बनाऊं और आप सब के साथ चर्चा करूं आप सब का बहुत-बहुत स्वाबित है आईए बात करते हैं दलीद पट आप तेरसो कतर लाई सी जी एदावी अब ही मिलेया इसानू उनिवस्टी जो इत्को करनागर विडियो बनाई सी मोगे दे तुसी एक जी कहा सी हाँ मेल गुल कहा सी तोनू मिलेया सी ऑके दो किल लाए सी ते ओदे चिफिर की रिजल्ट है ते तर्की ड़क्सर जी अलकार तोड़ पैदावार हुई है निसाड़ी कदी पैदावार नी होई जी कनक दी अच्छा एंजी ए लाग पाक तुसी लाओ जी है अजे कनक होडी रहागी सी थोड़ी विर्ली होगी सी बतर काट दे कारना फेर भी दी दो किल्या दी ओस्योस्ताई कुंटल बेर नेड़े दे गई है और आएए अब जड़ा संजीर से बात करते हैं संजीर आपको मैं अच्छे से पैचानता हूं पिछले साल जब भारती गें हुए हम जौन संधान संस्थान करनाल में बीज वितरन हुआ था तो आपने ये बीज डीवी डवल्यू 371 लिया था तो आपके गाउं बट मेरे पास जी सर 371 था और 372 था दोनों बीज दोनों साथ साथ पास ही इकठे लगे हुए थे अलग अलग खेत के अंदर जो 300 बात्ता था तो इसकी तुलना में मुझे कम अच्छा लगा अच्छा ये जादा बढ़िया बीज था जो बढ़िया लगा या इसका सिट्टे में से दाने जाता थे जी और वेट भी देखने में जाता था तो हमने इसका एक किल्ला अलग चिकटवाया था कंबाइन से और सिधा ट्रली का कंड़ा करवाया था तो 30 किलो हमारा वेट आया था ऐसा मैंने 371 का भी तक सुना नहीं है हलांके 372 में बटिंडा जिला पंजाब मे ठीक है जी कुछ-कुछ किसानों ने बोला है कि 31-32 कुंटल प्रती एकड़ भी आई है आप पहले किसान हैं जो कह रहे हैं कि 39 कुंटल से थोड़ा उपर 30 किलो 30 किलो और आपने कंड़ा भी करो है इसका किसान भायों आपने सुना संजीव के गाउं में बटेडी में इन्हो लिसाल डीवीडवी 371 का उससे 29 कुंटल से कुछ जादा पैदावारी ली है और ये बार-बार कहा करता हूं मैं कि जितनी भी वराइटीज हैं वो एरिया स्पेसिफिक किसी विशेश जगा में जलवाई उपर इपेक्ष और जमीन को देखते हुए कितनी पैदावारी दें इसका चोटा सा एक्सपेरिमेंट जरूर किया करें नहीं तो कह देतें 371 नीचे है जी, 322 बहुत उपर है जी, 327 की बार डिमार्ड है जी, 826 और भी उपर है जी, तो आप से ये आगरे है कि आप हर वराइटी को थोड़ थोड़ लगा के देखें हो सकता है आपकी जमीन कि इसी वराइटी को ऐसा अच्छा माल ले जो दूसरी जगा पे नहीं है तो उससे आपको अर्फिकलाब होगा, आप कुछ कहना चाहेंगे कि इसका फुटाव कैसे था, कद कैसे था, कद 372 से थोड़ असा जादा है जी, फुटाव उससे जादा है, फुटाव जादा है, पत 25 किले किति कर रहे हैं, 25 किले किले 371 के लगाएंगे, दो किले नहीं वराइटे को यह और लगाएंगे, अच्छा और लगाएंगे, अच्छा, तो देखते हैं, दजीत कैसा रहता है, 371 और जो अन्ने वराइटी हैं, अब मैं बतातू किसान में हो कि जो भारती गेम आवं जौन संदान संस्तान है, उनके मुताबिक है, यह 75 कुंटल और सतन पैदावारी दे सकती है, डीवी डीवी तीन सो इकतर की बात कर रहा हूं मैं, और ज्यादा से ज्यादा 87 कुंटल, प्रती हेक्टेर, दाई एकड में पैदावारी देती है, यह मन में कनवर्ट कर लिजे, यह 75 मन से 87 मन तक पैदावारी दे सकती है, तो कुछ-कुछ अभी दिखा भी है, जैसा संदीव ने और दलीत भटी ने बोला है हमको, तो आप इसका थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करेंगे, और मैं कहें दू कि जितनी भी नई किसमें आती है, उनमें रोग प्रती रोता बह पुज़ारत्वा एवं करनाल बंट से लड़ने की ताकत रखती हैं, और इनसे पैदावारी आपको ज्यादा मिलेगी, आप अच्छे ढंग से बेग्यानिक ढंग से तरह खेती, सबको रह सारी शुक्रामना है, नमस्कार.